नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल अवी 008 पर भाईयो मैं लेके आया हूँ आज आपके लिए कमपैरिजन वीडियो 4x4 वेरियंट जो आपका लाल रहने वाला है और 4x2 वेरियंट जो आपका ब्लैक के अंदर रहने वाला है यार दोनों गाड़ियों के अंदर अच्छा खासा प्राइस डिफ्रेंस है जो आपको ब्लैक थार 4x2 के अंदर पढ़ रही है यह है आपकी 10,99,000 रुपे एक शोरूम और भाई यह जो वेरियंट है आपका रैड थार तो मेरे भाई एक चीज़ और बता दूँ मैं आपको यह वाला वेरियंट जो है यह आपका ऑटमेटिक के अंदर रहने वाला है और यह वाला जो वेरियंट है यह आपका मैंनुल के अंदर रहने वाला है तो मैं आपको बता रहा था इस वेरियंट की प्राइजिंग तो यह जो रेट था रहे यह आपको पढ़ रही है 16,29,000 रुपे एक शोरूम चलो यह तो बात रही अब इन दोनों वेरियंट में क्या डिफ्रेंस है मैं आपको वो बताए जाओ अब गया सकता है sil ना बया चैने िस वीडियो को आप देखो और खुद अपने हजाब से यह देखो कि कहा पैसा लगाना ज्यादा सही है overall comparison आपको बताता हूँ अगर आप front की बात करोगे तो देखो dimensions में ना दोनों में जरा भोध भी इतना सा भी कहते है न difference नहीं है क्योंकि same platform पे गाड़ी बनी ही है और two door है तो नन्ना भोध भी इसमें difference नहीं है मैं आपको लेकर चलता हूँ यहां की तरफ तो भाई इसका overall front check out कर लो आप वही round shaped इसके अंदर halogen के अंदर head lamps मिल जाते हैं और इस side अगर आप आओगे तो भाई DRL plus आपको indicator मिल जाता है नीचे इस variant में fog lamp मिलता है और वही say muscular इसके अंदर आपको जो bumper है वो मिल जाता है आपकी यह grill मिल जाती है ठीक है और same है आपको ground clearance मिलती है इसके अंदर 226 mm की अब इधर की तरफ आजाते हैं भाई यह है आपकी red था same halogen मिलते हैं same आपका bumper हो गया जोड़ा भोद भी difference नहीं है वही same ground clearance और वही आपका की placement मिल जाती है तो यह scene रहा भाई पूरा front का अब देखो front में ना एक difference कहाँ आएगा जब दोनों के hood खोलेंगे that means bonnet खोलेंगे ना वहाँ difference आएगा जो यह देख रहे हो आप यह 2.2 लीटर diesel engine के साथ है जो power produce करती है 130 bhp और 300 nm का टॉर्क और भाई यहाँ पर आप आऊगे ना ब्लैक थार की तरफ जो 4x2 है यह भाई diesel variant है 1.5 लीटर और इसके अंदर जो power है वह है आपकी 117 bhp 300 nm का टॉर्क मतलब दोनों भाई टॉर्क की मामले में ना महिंद्र ने इतना च्छा काम करा है जरा भूद भी difference नहीं छोड़ा बिल्कुल सेम टॉल्क दिया गया है ठीक है मैं आपको साइट से दिखाता हूं भाई यह पूरी dimension है कि जो इसकी पूरी length है ना वहीं अंडर सब 4 मीटर आती है यह तो यह पूरी इसकी length हो गई अब difference मैं वह दिखाना चरहाँ कि है या नहीं है तो भाई यह देखो फैंडर पर आपको इधर की दरफ के दरबी मिल रहे हैं दोनों में वहीं रहने वाले फुटष्टप दोनों में ऐसयटी जैने और विएंध्यज नेणे दोनों आपको फोल्ड उनफोल्ड के लिए आपको मैनूली करना पड़ेगा बाकी अंदर से आप इनको अड़स्ट कर सकते हैं ठीक है वही सेम इन दोनों की हाइट है यह आपका हाइट टॉप वेरेंट है और यह भी आपका हाइट टॉप है बट यह वाला जो वेरेंट ए 4x2 यह सिर्फ आपको हाइट टॉप के अंदर कोई जरूत है नहीं बाकी भाई डियर में देख लो ठीक है अरे वाँ क्या गजब की लग रियर लाइट ठीक है रियर से मैं आपको दिखाता हूं दोनों गाड़ियां तो गड़ा सा दूर से हो जाता हूं यहां से आपको ज्यादा क्लियर हो पाएगा हाँ अब देख लो एक एक करके दिखाता हूं यह गाड़ी है ना आपकी डियर से बिल्कुल डिट्टो है वही आपके टेल लैंस दे रखे हैं दो रिवर्स पार्किंग सेंसर दे रखे हैं और जो पीछे आपको स्पेर वील दे रखा है वो भी आपका अलॉय के अंदर है सेम आपको कुछ भी वह नहीं करी गई डिफोगर दे रखा है हाई मांट स्टॉप लैंग दे रखा है ठीक है और बस इधर आपको अटमेटिक की बैज़ेंगे क्योंकि यह आपको वही सेम एज आपको रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे और यह आपको टेल लैंस मिल जाएंगे अब भाई इधर की रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और भाई यह आपको डिपार्चार एंगल है अब देखो यार इधर वाई यह जो सिस्टम है RWD यह वील ड्राइव वाला सिस्टम इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहां पर अगर नीचे से देखोगे अगर दिख जाता है तो इ नहीं मिलेगी क्योंकि यह 4x2 वेरिंट है और इधर की तरफ आपको 4x4 की बैजिंग मिल जाएगी अब चलो यार देली नहीं करता अंदर से दिखाता हूं कि असली मज़ा तो अंदर से ही है यह देखो यार यह डोल ट्रिम है आपके 4x4 वेरिंट की ठीक है इसके अंदर आ इस आपको इल्युमिनेशन मिलती है इधर आपको मिल दीते हैं यह सारा पैटर्ण सेम है जो ग्लोशी ब्लैक के अंदर है अब भाई इसके अंदर ना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लो आप सेम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर टायर पेशन मांटिंग सिस्टम वगरा देखो यह वाला पार्ट आपका जो यह आगे ना 4x4 इधर आपको यह लिवर मिल रहा है यह अटमाटिक का यह मिल गया सेंटर कंसोल बिलकुल डिट्टो है कोई भी डिफरेंस नहीं है इधर आम्रेस बगएर सच कोई चीज नहीं आती मैं आपको उधर की तरफ लेके चलत तो इसको खोल लेते हैं तो वही सेम आपकी डोर ट्रिम इधर थाल लिखा वह दिखा रहा है जो बहुत प्यारा लग रहा है इस तरीके से और वहीं के कंट्रोल हो गए और यह पूरा ब्लैक थीम हो गई और इधर वही सेम आपको यह सारे स्विचेज मिल जाते हैं अच्छ दिफ्रेंस है या नहीं वह देख लेते हैं तो मेरभाई लगाते हैं चावी और इधर भी आपको सेम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है कलर टी एफ्टी के साथ जो बीच में हम आईडी रहने वाली है और टायर प्रेशर मोनेटिंग सिस्टम वगरा सब मिल जाता है आपको यहां पर सेवन इंच के डिस्प्ले मिल जाती है बीच के अंदर वही सेम पैटर्न है आपका दिख रहा होगा इधर आपका बिल्कुल सेंटर कंसोर बिल्कुल डिट्टो है कोई भी डिफ्रेंस नहीं है डिफ्रेंस कहा हैगा भाई यहां पे यहां पे जो 4x4 का सिस और बोस्टिंग वगएरा सब सही है और हां यार यहां भी आपको थार देखने के लिए मिलेगा दोनों में ही मिलेगा स्पीकर्स वगएरा यहां पे भी रूफ में है और धर भी रूफ में बाकि अंदर यह जो पूरा सारा है बिल्कुल डिट्टो है सच कोई भी डिफ्रे लिटर के साथ है इंजन हलका होने की वेशे और 4x4 system होने की वेशे 4x2 variant का वेट हलका हो गया है और भाई पैसे भी हलके हो गया है यानिकि जब पर हलकी पढ़ने वाली है और यह 4x4 variant जो है ठीक है यह आपका 16,29,000 पर आटमेटिक के साथ है तो मेरे भाई यह था इन दोनो गाडियों का complete जो differences है मलब differences में ही नहीं है सच engine में है और badging में है बाकी वह इसका 4x4 यह 4x2 है वह system हट गया नीचे से और बात है कि safety की तो safety भी आपकी इसके अंदर same as a tease मिलने वाली है यह यार इतना एक बढ़िया step उठाया ना बहुत ही बढ़िया तो यह था यार पूर ने भाई के चैनल को यार जरूर देना सब्सक्राइब करके मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में till then take care bye bye